रोशन तुम्ही से दुनिया, रौनक तुम्ही। छू लेने दो नाजुक होठों को कुछ।
एक जमाना था जब काजल फिल्म का ये गाना सिर्फ रेडियो पर बजता था, तब मोहम्मद रफ़ी के इस गाने को लोगों ने पर्दे पर नहीं देखा था। फिल्म तब रिलीज़ नहीं हुई थी। जब ये गाना रेडियो पर बजता तब लोग सोचते थे कि इस गाने में Dharmendra होंगे, वही शराब पीकर ये गाना गा रहे होंगे।
कुदरत ने जो हमको बख्शा है।
लोग सोचते थे कि जब फिल्म रिलीज़ होगी तो वो सिनेमा हॉल में जाकर ये गाना ज़रूर देखेंगे। लोग बड़ी बेसब्री से फिल्म काजल के रिलीज़ होने का इंतज़ार कर रहे थे। उधर लोग फिल्म का इंतज़ार कर रहे थे और इधर फिल्म काजल पर काम चल रहा था। काजल डायरेक्ट कर रहे थे राम माहेश्वरी। आपको बता दें कि जैसे गुरुदत्त को गाने शूट करने का एक्सपर्ट माना जाता था, वैसे ही निर्देशक राम माहेश्वरी को गाने में महिला पात्रों को डायरेक्ट करने का विशेषज्ञ माना जाता था। फिल्म काजल के संगीतकार Ravi निर्देशक राम माहेश्वरी के हिसाब से गाने पर काम कर रहे थे। इस फिल्म में एक गाना था, छू लेने दो नाजुक होठों को।
छू लेने दो नाजुक होठों को।
साहिर लुधियानवी का ये गाना मोहम्मद रफ़ी की आवाज़ में रिकॉर्ड किया जा चुका था और रेडियो सिलोन पर बजने लगा था। उन दिनों जब रेडियो सिलोन पर मोहम्मद रफ़ी का ये गाना बजता तो लोगों को लगता कि फिल्म में ये गाना Dharmendra गा रहे होंगे। काजल में थे Dharmendra, राजकुमार और मीना कुमारी। Dharmendra को उस समय फिल्मी दुनिया में आए ज़्यादा समय नहीं हुआ था, लेकिन राजकुमार तब तक स्टार बन चुके थे। उनका बड़ा नाम था। कहा जाता है कि काजल फिल्म की शूटिंग के दौरान राजकुमार और Dharmendra का बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था और Dharmendra ने राजकुमार पर हाथ उठा दिया था। दरअसल हुआ ये था कि एक दिन शूटिंग के समय राजकुमार ने Dharmendra का मजाक उड़ाया। चूंकि Dharmendra पहलवान की तरह लगते थे, तो राजकुमार ने निर्देशक राम माहेश्वरी से कहा, भाई, इस पहलवान को कहाँ से ले आए? फिल्म में पहलवानों की क्या ज़रूरत? तुम्हें एक्टर चाहिए या पहलवान? फिल्म के जिस सीन को शूट किया जा रहा था, उसमें राजकुमार और Dharmendra हिस्सा ले रहे थे। शूटिंग आगे बढ़ी तो बीच में ही राजकुमार ने Dharmendra को बंदर बोल दिया। इसके बाद Dharmendra को बेहद गुस्सा आ गया और उन्होंने परिणाम की चिंता न करते हुए राजकुमार का कॉलर पकड़ लिया और कहा, तुम्हें यहीं अपनी पहलवानी दिखाऊं या कहीं और चलूं? राजकुमार भौचक्का रह गए। शूटिंग रोक दी गई। राजकुमार ने Dharmendra के साथ काम करने से मना कर दिया। कई दिनों तक शूटिंग नहीं हुई। शूटिंग रुकी तो निर्माता को नुकसान होने लगा। फिर आखिर एक दिन मीना कुमारी ने Dharmendra से कहा कि वो राजकुमार से माफ़ी मांग ले।
फिर एक दिन मीना कुमारी Dharmendra को लेकर राजकुमार के घर गईं और वहां जाकर Dharmendra ने राजकुमार से माफ़ी मांग ली। जो लोग मोहम्मद रफ़ी के इस गाने को पर्दे पर देखने का इंतज़ार कर रहे थे, वो भागकर फिल्म देखने सिनेमा हॉल पहुंचे। जब इस गाने की बारी आई तो लोगों को बड़ा धक्का लगा।
बेताब धड़कते सीनों का
ये क्या गाने में तो राजकुमार हैं, Dharmendra नहीं। खैर, लोग रुके रहे, गाना आगे बढ़ा। राजकुमार ने मोहम्मद रफ़ी के गाने पर ऐसा जलवा दिखाया कि लोग Dharmendra को भूल गए।
कुछ और नहीं है जाम है।
अब तो उनके सामने राजकुमार थे और उनके साथ थी मीना कुमारी। राजकुमार ने इस गाने में अपना जो अंदाज दिखाया वो पब्लिक को बहुत अच्छा लगा। जिस Dharmendra के बारे में वो इतने दिनों से सोच रहे थे, उनसे अच्छा तो राजकुमार ने किया था।
शर्मा के न यूं ही खो देना रंग।
राजकुमार ने इस गाने में मीना कुमारी से कुछ ऐसे इसरार किया कि मोहम्मद रफ़ी का ये गाना क्लासिक सॉन्ग बन गया। इस गाने में संगीत दिया था Ravi ने। राजकुमार जैसे ठान कर आए थे कि वो इस फिल्म में अपना झंडा गाड़ देंगे। जब मोहम्मद रफ़ी का एक और गाना उन्हें मिला तो उन्होंने ज़बरदस्त अंदाज दिखाया।
ये जुल्फ अगर खुल के बिखर,
इस गाने में राजकुमार के साथ हैं हेलेन। हेलेन का अंदाज भी कुछ अलग है, एकदम देशी, और राजकुमार भी उनसे एकदम देशी अंदाज में पेश आ रहे हैं। जरा देखिए।
बाकी भी उसी तरह गुजर जा।
मोहम्मद रफ़ी के इस गाने में राजकुमार और हेलेन ने जो जलवा दिखाया, उसका तोड़ कोई आज भी नहीं खोज पाया है। मोहम्मद रफ़ी के इस गाने का तोड़ भी आज तक कोई नहीं खोज पाया है। उस दौर में संगीतकार Ravi और गायक मोहम्मद रफ़ी का ये गाना लोगों को खूब सुकून देता था और लोग गाढ़े पसीने की कमाई खर्च कर ये गाना देखने सिनेमा हॉल आते थे।
ये बोझ अगर दिल से उतर।
राजकुमार, मीना कुमारी और Dharmendra ने अच्छा काम किया और काजल बॉक्स ऑफिस पर हिट हो गई। Dharmendra और मीना कुमारी भी एक दूसरे से थोड़े और करीब आ गए।
चलो मैं तुम्हें छोड़ दूं।
गाड़ी है।
अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।